अब जनरली एक चीज़ को सीखना एक चीज़ है और इसको नंबर्स के साथ अप्लाई करना नो डाउट ये हमें परफेक्शन देती है। जैसा कि अपनी पिछली वीडियो में हमने सीखा कि एक कॉम्प्लेक्स नंबर को इसके इक्विवेलेंट पोलर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। हमने एक आर्गन डायग्राम पर कॉम्प्लेक्स नंबर को शुरू किया था। इसका ओरिजिन से डिस्टेंस इसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करके आइडेंटिफाई किया और उसको आर से लेबल किया। ये मॉड्यूलस या इस पॉइंट से एसोसिएटेड किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का मुतलिक निकला था। हमने ये भी सीखा कि एक ऐसा एंगल थीटा एग्जिस्ट करता है जो कॉम्प्लेक्स नंबर का आर्ग्यूमेंट कहलाता है। ये वो एंगल है जो ये पॉइंट पॉजिटिव एक्स एक्सिस से बनता है और टेन इनवर्स फंक्शन इस्तेमाल करके कैलकुलेट किया जा सकता है, क्योंकि हम जनरल टर्म्स में ये मुकम्मल कर सकते हैं। क्वांटिटेटिव वैल्यूज लाते हैं और इसके कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिस करते हैं। तो यहाँ हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर है वन प्लस आयोटा रूट थ्री, जिसमें ये हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट है और आयोटा के साथ ये पार्ट ऑफ कोर्स इमेजिनरी है। हमें इसे इसकी इक्विवेलेंट पोलर फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। अब हम जानते हैं कि रियल पार्ट x से रिप्रेजेंट होगा जबकि इमेजिनरी पार्ट y से रिप्रेजेंट होगा, राइट? लिहाजा x is equal to one और y is equal to root three है। अब पोलर फॉर्म के मुताबिक x बराबर है r cos theta के और y बराबर है r sin theta के। इसका मतलब है कि एक कॉम्प्लेक्स नंबर को पोलर फॉर्म में एक्सप्रेस करने के लिए हमें r और थीटा की न्यूमेरिकल वैल्यूज चाहिए, राइट? चलें देखते हैं। स्टेप वन, इन दोनों को कंपेयर करते हुए हम कह सकते हैं कि r cos theta one के बराबर होगा। इसी तरह r sin theta यहाँ रूट थ्री के बराबर होगा। अब सेकेंड स्टेप में r की वैल्यू मालूम करते हैं। हम जानते हैं कि ये कॉम्प्लेक्स नंबर के मॉड्यूलस के अलावा कुछ नहीं है, तो सिंपली इन वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करते हुए हमें मिलता है r equal to to. और लास्ट स्टेप में हम एंगल थीटा की वैल्यू मालूम करेंगे। तीन इनवर्स फंक्शन के जरिए x और y की वैल्यूज दोबारा सब्स्टिट्यूट करें और इसे सिंप्लीफाई करें और हमें थीटा इक्वल्स टू 60 डिग्रीज मिला। लास्टली r और थीटा की वैल्यूज को यहाँ सब्स्टिट्यूट करें और फाइनली हमें गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर की पोलर रिप्रेजेंटेशन मिली है 1 plus iota root three as two cos 60 degrees plus iota two sine 60 degrees. अब आप जानते हैं कि कॉम्प्लेक्स नंबर को इसकी पोलर फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करें।
लेकिन ये बताएं, जब मैं कहती हूँ कि पोलर फॉर्म, तो क्या आप इसके बारे में सोचते हैं या इसके बारे में? टोल्ड यू, मैथमेटिक्स की दुनिया आपके आसपास की दुनिया को चेंज कर देगी। अब कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना मत भूलें, यहाँ तक कि आप एक rectangular form of complex number को पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के एक्सपर्ट ना हो जाएं। क्यों? वेल, हमारे अगले लेसन में कुछ हाई लेवल क्वेश्चंस आपका इंतजार कर रहे हैं। आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।